हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे Liv52 टेबलेट के बारे में। Liv52 टेबलेट का नाम हर किसी ने सुना होगा और आपको हर कोई एडवाइस भी करता होगा कि अगर आपको भूख नहीं लग रही तो Liv52 ले लो, खाना नहीं पच रहा तो Liv52 ले लो, है ना। लीवर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप Liv52 टेबलेट का यूज़ यानी कि सिरप का यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि हम ऐसी कौन कौन सी डिजीज़ है जिसको ठीक करने के लिए Liv52 का यूज़ करते हैं और कितने समय तक और क्या डोज होता है। देखिए, Liv52 एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि हिमालय कंपनी मार्केट में इसको लाती है, यानी कि इसका प्रोडक्शन करती है। ओके, और इसकी कॉस्ट की बात करें हम तो ज़्यादा महंगी नहीं है, नॉर्मली वन ट्वेंटी या वन थर्टी तक ये मिलती है मार्केट में। इसकी पैकिंग की बात करें हम तो आपको इस टाइप की मार्केट में मिलती है। Liv52 के नाम से ये मार्केट में प्रचलित है। ये सिरप और टैबलेट दोनों फॉर्म में अवेलेबल होती है। पेशेंट को जो सूटेबल लगता है, पेशेंट टैबलेट खाना चाहे तो टैबलेट ले सकता है और अगर वो सिरप पीना चाहे तो वो सिरप पी सकता है। मुख्य रूप से अगर हम देखें कि ये कौन-कौन सी बीमारियों में हम यूज़ कर सकते हैं इसको, देखिए जब भी अगर आप इसका यूज़ करने वाले हैं तो एक बार ही अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद में ही यूज़ करना है। अपनी मर्जी से कोई भी मेडिसिन का यूज़ आपको नहीं करना है, क्योंकि इन मेडिसिन के साथ में और भी कई मेडिसिन ऐड की जाती है, ओनली एक मेडिसिन से काम नहीं चलता है। तो जब भी अगर आप यूज़ करने वाले हैं या यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी डिजीज़ में वर्क करती है, हम किस डिजीज़ के लिए इसका यूज़ कर रहे हैं। ओके, सबसे फर्स्ट होता है कि अगर आपको भूख नहीं लग रही है, यानी कि खाने की इच्छा नहीं होती है, खाना खाते पर वो डाइजेस्ट नहीं होता है, यानी कि इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, हमेशा खट्टी डकारें आती है, लीवर से रिलेटेड जितनी भी डिजीज़ होती है, यानी कि हमारा जो लीवर अच्छे से काम नहीं कर रहा है, खाना नहीं पचा रहा है, या आपको खाने के बाद में बार बार फ्रेश होने के लिए जाना पड़ता है, लीवर पे सूजन है या आपको पीलिया है, तो इन सभी डिजीज़ में हम इसका यूज़ कर सकते हैं और इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट होता है। और भी कई ऐसे डिजीज़ है जिसमें हम इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कब्ज, अपच, फैटी लीवर, इन सब डिजीज़ में हम इसका यूज़ कर सकते हैं और इसका काफ़ी अच्छा बेनिफिट हमें मिलता है। अगर हम इसके डोज की बात करें तो बड़ों में, एडल्ट में हम एक से दो टैबलेट पर डे दे सकते हैं, यानी कि दो टैबलेट सुबह, दो शाम को, या एक सुबह एक शाम को। और इसको हम कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ के लिए ले रहे हैं, तो कई बार हम खाने से आधे घंटे पहले भी देते हैं और कई बार खाने के बाद में भी देते हैं। ये पेशेंट की कंडीशन पे डिपेंड करता है कि पेशेंट को कब देना है, और डोज भी पेशेंट की एज एंड वेट और कंडीशन पे ही डिपेंड करता है कि आपको कितना डोज देना है। नॉर्मली हम एडल्ट को एक सुबह और एक शाम को दे सकते हैं। ओके, इसको आप कम से कम तब तक ले सकते हैं जब तक आपकी जो बीमारी है उसको ठीक नहीं होती है, तब तक आप दो महीने तीन महीने तक कंटिन्यू इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बेनिफिट अगर हम देखें तो लेने के बाद में जिससे आपने स्टार्ट की तो तुरंत से तो आपको आराम नहीं मिलेगा, 10-12 दिन 15 दिन में आपको थोड़ा-थोड़ा आराम मिलना शुरू हो जाएगा। जैसे कि अगर आप इसको लेते हैं, लेने के बाद में आपको जैसे बार-बार खट्टी डकारें आ रही थी, खाना नहीं पच रहा था, गैस बन रही थी और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम, पेट साफ नहीं होता था, या फैटी लीवर, लीवर से रिलेटेड जैसे आपको पेट में भारीपन लगता था, जॉइंटिस की प्रॉब्लम थी यानी कि पीलिया था, तो धीरे-धीरे करके ये सब डिजीज़ कम होने लगती हैं। जब आप एकदम रिलैक्स फील करते हैं, अपने आप को समझ ऐसा फील होता है कि हाँ आप ठीक हो गए, तो फिर धीरे-धीरे करके अपने डॉक्टर की सलाह से ही आप इसको धीरे-धीरे बंद करें। ना तो किसी दवाई को एकदम से लेना शुरू करें, ना ही अचानक से बंद करें, क्योंकि अगर आप जैसे लेना शुरू करते हैं तब भी एकदम हाई डोज में हम नहीं दे सकते, बंद करते हैं तब भी हाई डोज से बंद नहीं कर सकते। धीरे-धीरे करके हम डोज देते हैं पेशेंट को और धीरे-धीरे करके डोज कम करते करते हम इसको स्टॉप करवाते हैं। ऐसा नहीं करना अचानक से हमने लेना शुरू किया, पाँच दस दिन ली फिर बंद कर दिया, फिर ले ली फिर बंद कर दी, ऐसा नहीं करना है। हम सिरप एंड टैबलेट का अगर बेनिफिट देखें तो ये होता है कि टैबलेट आपने पानी के साथ में गटक जाना होता है तो आपको कोई स्वाद नहीं आता है, पर सिरप में आपको लिक्विड फॉर्म होता है तो मुंह में डालनी पड़ती है तो उसका टेस्ट आपको आता है। सिरप में कई बार ऐसा होता है पेशेंट कहीं लापरवाही करते हैं, अगर टेस्ट अच्छा नहीं होता है तो वो आधा ढक्कन ही भरते हैं, पूरा ढक्कन नहीं भर पाते। यानी कि अगर फाइव एम एल लेना है तो वो थ्री फोर एम एल ही ले पाते हैं, कई बार टेन एम एल लेना है तो सेवन एट एम एल ही ले पाते हैं, वो प्रॉपर डोज नहीं ले पाते। बट टेबलेट में ऐसा होता है आपको एक टैबलेट लेना है या फिर दो टैबलेट लेना है तो वो पेशेंट एक साथ अपने हाथ में लेगा और डायरेक्ट खा के गटक जाएगा और पानी पी लेगा। तो आ, सिरप से ज़्यादा बेस्ट टैबलेट होती है, टैबलेट फॉर्म ही सबसे बेस्ट होता है। अब वो पेशेंट पर भी डिपेंड करता है कि पेशेंट कौन सी चीज़ लेना चाहता है। ओके, आ, साथ ही में आ, जो प्रेग्नेंट फीमेल होती है उनको अपनी मर्जी से कोई भी मेडिसिन नहीं लेना है। कई बार प्रेगनेंसी में भी आ, चला सकते हैं, जैसे पेशेंट को बार बार कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो रही है, भूख नहीं लग रही है, और भी कई प्रॉब्लम जैसे कि आ, हमेशा पेट भारी लगना, इंडाइजेशन और खट्टी डकारें, तो इन सब चीज़ के लिए कई बार प्रेगनेंसी में रिकमेंड की जाती है, बट बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन से आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि प्रेगनेंसी में तो हम वैसे भी कोई मेडिसिन यूज़ करने की एडवाइस नहीं देते पेशेंट को। बट अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें और फिर उसके बाद में जो भी ट्रीटमेंट आपको दिया जाता है उसको आप प्रॉपर तरीके से लें। ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।